क्या बिहार में LJP के इकलौते विधायक बागी हो सकते हैं? क्या वो जेडीयू के साथ जा सकते हैं? पार्टी ने आखिर उनसे स्पष्टीकरण मांगा क्यों और स्पष्टीकरण मांगने के बाद उस विधायक का क्या कहना है? नमस्कार, मैं हूं इंद्रमोहन, आप देख रहे हैं bihar tak। दरअसल बिहार विधानसभा में विधानसभा के उपसभापति के लिए चुनाव होना था, जिसमें जेडीयू के तरफ से महेश्वर हजारी कैंडिडेट थे। जब वोटिंग हुई तो महेश्वर हजारी, चूंकि विपक्ष ने बायकॉट कर दिया था, तो 124 मत मिले। इसमें NDA के सहयोगी यानी कि जेडीयू, बीजेपी, वीआईपी और हम के विधायकों ने तो वोट किया ही, लेकिन LJP के एकमात्र विधायक Rajkumar Singh ने भी महेश्वर हजारी के पक्ष में वोट किया। इसके बाद LJP की तरफ से एक स्पष्टीकरण मांगा गया है विधायक से। ये पूछा गया है कि पार्टी से बिना परामर्श किए आपने NDA के पक्ष में वोट क्यों किया। हालांकि इसके पीछे की वजह आपको बता दें, क्योंकि बिहार में जेडीयू के खिलाफ LJP ने, लोक जनशक्ति पार्टी ने अपने उम्मीदवार उतारे थे। चिराग पासवान ने नीतीश कुमार के खिलाफ जमकर प्रचार किया था। बल्कि बिहार में एक तरीके से अगर आप कहें तो चिराग पासवान खुलकर नीतीश कुमार का विरोध कर रहे हैं, लेकिन वो केंद्र में NDA के साथ है, बिहार में वो NDA के साथ नहीं है। ऐसे में ये सवाल उठता है कि क्या इसलिए चिराग पासवान की पार्टी की तरफ से ये स्पष्टीकरण मांगा गया। दरअसल LJP की तरफ से एक खत जारी हुआ जिसमें LJP के प्रधान महासचिव अब्दुल खालिक ने पार्टी से बिना परामर्श करने के संबंध में ये सवाल पूछा था। लेकिन जब विधायक से इस बारे में सवाल किया गया तो उन्होंने साफ तौर पर कहा कि पार्टी चुनाव के वक्त ही पार्टी की ज़रूरत होती है, चुनाव के बाद पार्टी नहीं बल्कि जनता बड़ी होती है और वो जनता के लिए काम कर रहे हैं।
मैंने बिल्कुल ही ईमानदारी से, निष्पक्ष भाव से, ट्रांसपेरेंसी के साथ मैंने अपना काम किया है। मुझे मटिहानी की जनता ने चुना है। मटिहानी की जनता के अपेक्षाओं के अनुरूप मैं कार्य करने का प्रयास विधानसभा के अंदर में कर रहा हूं। मेरे लिए मटिहानी के लोग ज़्यादा मायने रखते हैं, कोई दल मेरे लिए मायने नहीं रखता है। दल की राजनीति तो चुनाव के टाइम पर होती है। आज मेरे लिए मटिहानी की जनता सर्वोपरि है, इसलिए मैंने उनके हित में जो भी कार्य किया है, मैंने उसके हित में किया और मैंने दल के कोई अहित में भी कार्य नहीं किया है।
हालांकि Rajkumar Singh ने ये भी साफ कर दिया है कि उन्होंने इस तरीके का फैसला इसलिए लिया क्योंकि इसके पहले जब बिहार विधानसभा के सभापति का चुनाव होना था, उस वक्त LJP की तरफ से ये कहा गया था कि आप बीजेपी के उम्मीदवार के पक्ष में वोट करेंगे, लेकिन इसी बात की दुहाई देते हुए वो कह रहे हैं कि ज़रूरत महसूस नहीं हुई और उन्होंने इस बार भी ऐसा किया। लेकिन इसे आप ऐसे समझें कि पिछली बार बिहार विधानसभा के सभापति का जब चुनाव हो रहा था उस वक्त विजय सिन्हा कैंडिडेट बीजेपी के थे, लेकिन इस बार उपसभापति के चुनाव में कैंडिडेट जेडीयू के तरफ से था, जिसके खिलाफ बिहार विधानसभा में चुनाव पार्टी ने लड़ा। बल्कि खुद राजकुमार सिंह जेडीयू के कैंडिडेट को हराकर ही विधायक बने हैं। ऐसे में पार्टी ने जब उनसे ये पूछा तो उन्होंने साफ तौर पर ये कहा कि वो तो पुरानी बातों को ही मानकर चल रहे थे।
इसमें निश्चित रूप से किसी प्रकार का संदेह पार्टी को हुआ है। चूँकि मुझे जब अध्यक्ष का चुनाव था, विधानसभा अध्यक्ष का, उस वक्त पार्टी ने मुझे परामर्श दिया था कि NDA के पक्ष में वोट करना है। उस परामर्श के बाद मुझे कोई परामर्श नहीं आया। तो जब महेश्वर हजारी जी का जो उपाध्यक्ष के लिए थे, उनका जब आया तो मैंने उसी परामर्श के आधार पर, पूर्व के परामर्श के आधार पर मैंने उनको वोट किया। महेश्वर हजारी जी वैसे भी एक दलित समुदाय से ताल्लुक़ रखते हैं और NDA के हैं, तो मुझे लगा कि परामर्श मुझे उसी के अनुरूप, वैसे भी मुझे पहले से पूर्व से परामर्श तो था ही कि NDA के पक्ष में वोट करना है स्पीकर के लिए, इसीलिए मैंने वोट किया।
LJP के एकमात्र विधायक राजकुमार सिंह की इन बातों से यह भी साफ हो गया कि वो NDA के साथ तो हैं, लेकिन जो बातें LJP कह रही है, चिराग पासवान की पार्टी उनसे कह रही है, उससे वो शायद सहमत नहीं है। और हालांकि उन्होंने पार्टी को अपनी बात कह दी है, लेकिन यहाँ से सवाल इसलिए भी उठता है क्योंकि वो एकमात्र विधायक हैं लोक जनशक्ति पार्टी के, और इसके पहले भी वो जदयू के वरिष्ठ नेता हैं अशोक चौधरी, उनसे भी उनकी मुलाकात हुई थी। उस वक्त भी ये खबर सामने आई थी कि क्या वो जदयू का दामन थाम सकते हैं। हालांकि इसके लिए थोड़ा सा इंतज़ार करना होगा, लेकिन जिस तरीके से राजकुमार सिंह कह रहे हैं उससे तो यही लगता है कि उनके लिए पार्टी बड़ी नहीं है, बल्कि वो उन्हें जिस जनता ने चुना है उसके लिए ही वो आने वाले दिनों में भी फैसले ले सकते हैं। आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो पेज को सब्सक्राइब कर लें, फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक और फॉलो करें, ट्विटर पर bihar tak के पेज को फॉलो करना ना भूलें।